हेलो फ्रेंट्स आजके इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC-CHSL रिकुट्मेंट के ओनलाइन फॉम्फिलाप प्रोसेस के बारे में जिया फ्रेंट्स SSC की तरब से एक नियो रिकुट्मेंट निकली गी है जो है SSC-CHSL मतलब Combined Higher Secondary Level Examination और इसका जो उनलाइन फॉम्फिलाप प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया है अभी आप इस रिकुट्मेंट के लिए उनलाइन अपलाई कर सकते हो तो इस वीडियो में फूल डिटिल्स में बात करेंगे कैसे हम SSC-CHSL मतलब Combined Higher Secondary Level Examination के लिए ओनलाइन फॉम्फिलाप कर सकते है इससे पहले मैं इस एकुट्मेंट के बारे में थोड़ा देटेल्स आपको बता देता हूँ तो यह रहा इसका ओफिसियल नोटिफिकेशन इस नोटिफिकेशन का लिंक में इस वीडियो के देस्क्रिफिकेशन में देदूंगा आप वहाँ से क्लिक करके इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके एक बार चेक कर लेना अच्छे से तो यह आप देख सकते हैं इसका जो ऊलनलान फरम parts ृ पर करने का जो लच्ट होलु BBQ अइज के बारहें बात करें तो इसमें 1.30 लेकर 27 यजर्शन तक रखी गई beta शूलॲौकर 2018 ऑइज जो है और S.A.S.T. candidates को यहाँ पर 5 तूट मिलेगी और OBC student को यहाँ पर 3 साल की छूट मिलेगी और PWG और PWG OBC और PWG SCST का भी यहाँ पर आप देख सकते हो और एक सर्विसमेंड के लिए यहाँ पर एड रिलेक्जेशन दिया गिया है आप यहाँ से चेक कर पाओगे educational qualification के बारे में बात करें तो इसमें 12 pass मंगी गई है यहाँ पर आप चेक कर सकते हो और application fee इसमें 100 रूपी से रखी गई है आपको 100 रूपे payment करना होगा online तो अगर आप 12 pass candidate हो तो आप इस recruitment के लिए अपलाई कर सकते हो तो केसे अपलाई करना है चलिए इसके बारे में बात करते हैं अभी तो यहाँ पर मैं यह जो apply है यह अपने phone से करके दिखाऊंगा आप लोगो को आप चाहो तो phone से भी कर पाओगे या फिर आप अपने PC या फिर laptop से भी कर पाओगे तो आप अपने mobile पे कोई साभी एक browser को open करोगे और यहाँ Google में जाके आप search करोगे SSC SSC लिख के search करने के बात next page निगल कर आएगा आपके सामने तो यहाँ पे जो पहला जो link है SSC.nac.in का यह SSC का जो पुराना website है यह उसका link है अभी SSC के तरब से नईया website launch किया गिया है जो है SSC.gov.in तो इसी के धुरू हाँ में यह जो फॉमफिला पे इसे करना होगा तो यहाँ SSC.gov.in का जो link है इसके क्लिक करेंगे इसके बात SSC का जो official website है वो निकल कर आएगा आपके सामने यहाँ उपर आपको 3.s पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको desktop site को on कर लेना है इससे क्या होगा यह जो है या desktop mode में दिखाई देगा आपको तो PC और laptop में भी same as interface देखने को मिलेगा आपको इसके बाद यहाँ page को थोड़ा निचले के जाएंगे तो यहाँ quick links के section में आपको पहला जो option है apply का इस पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर दो notification दिखाई देगा मतलब दो link दिखाई देगा तो पहला है junior engineer का और जो second option है वो है combined higher secondary level मतलब CHSL का तो इसके बाद में आज के इस video में बात करेंगे तो यहाँ site पर जो apply है इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद login page निकल कर आएगा आपके सामने तो अगर आपने ssc.gov.in पर अपना registration कर लिया है मतलब otr कर लिया है one time registration कर लिया है तो अब आपना registration number मतलब username और password और capture enter करके आप यहाँ से login कर सकते हो और अगर आप नए user हो तो यहाँ आपको registration करना होगा उसके लिए आप यहाँ login to register पर क्लिक कर सकते हो यहाँ फिर यहाँ आप register नव पर भी क्लिक कर सकते हो तो चलिए यहाँ register नव पर क्लिक करते है इसके बाद next page निकल कर आएगा आपके सामने यहाँ पर लिखा one time registration मतलब otr करना होगा आपको यहाँ पर पहले तो यहाँ पर पहले आपको अपना personal details fill करना होगा इसके बाद password create करना होगा इसके बाद additional details fill करना होगा और इसके बाद declaration complete करना होगा उसके बाद जाके आपका जो फंफिल आ पैवो complete होगा मतलब otr जो है registration जो है वो complete होगा तो यहाँ नीचे Continue पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Personal Details का जो पेजे वो निकल कर आ गया है तो यहाँ पहला जो Option ने उस पे लिख्था है Do You Have A Other Card तो यहाँ पे अगर आपके पास Other Card है तो यहाँ Yes करोगे और यहाँ आप अपना Other Card Number फिल करोगे और फिल से वो ही Other Card Number फिल करोगे और अगर आपके पास Other Card नहीं है तो यहाँ पे आप No कर सकते हो No करने पर आपको यहाँ पे कोई और Document मतलब ID Card यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा तो यहाँ आप Type of Identification Card पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे और जो ID Card है उसका List यहाँ पे निकल कर आ जाएगा यहाँ से आप कोई साब भी एक ID Card को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो जैसे कि Driving License को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो Employer ID को सेलेक्ट कर सकते हो Pen Card, Passport, School, College ID Card या फिर Water ID Card आप यहाँ पे कोई साब भी एक ID Card को सेलेक्ट कर सकते हो जैसे कि यहाँ पे मैं Pen Card को सेलेक्ट कर कर दिखा देता हो तो यहाँ पे मैंने Pen Card सेलेक्ट कर लिया उसके बाद यहाँ पे लिखा है Identification Card Number मतलब यह जो Pen Card हमने सेलेक्ट किया है इसका pen card number यहाँ पर fill करना होगा इसका मतलब ID number यहाँ पर fill करना होगा तो अगर आपके पस आदरकाट नहीं है तो यहाँ से आपको इसा भी ID card को select करोगे और उसका जो number है वो यहाँ पर आप fill करोगे मेरे यहाँ पर आदरकाट पहले से है तो यहाँ पर हम yes करेंगे और अपना 12D दिक का आधरकार नमबर यहाँ पर फिल करेंगे और उस नमबर को फिल्टर यहाँ पर confirm करेंगे मतलब verify करेंगे इसके बाद page को निचे लेके जाएंगे तो यहाँ पर लिखा है candidates name as per matriculation certificate यहाँ पर आप अपना नम एंटर करेंगे जो भी आपके matriculation certificate में mention किया गिया है उसी तरह से आपको यहाँ पर सब कुछ fill करना होगा जैसे कि आपका नाम हो गया आपका father name matriculation certificate होगा उसमें जैसा भी लिखा है same उसी तरह से आपको यहाँ पर लिखना होगा तो यहाँ पहले आप अपना नाम टाइप करोगे इसके बाद अपना नाम फिर से यहाँ पर confirm करोगे इसके बाद है do you ever change name तो अगर आपने कोई भी अपना नाम चेंज किया है तो यहाँ पर yes करके आप वो नम यहाँ पर लिखोगे अगर नाम चेंज नहीं किया है तो यहाँ आप नो ही रहने दोगे इसके बाद यहाँ से आप अपना gender select करोगे इसके बाद verify करोगे gender इसके बाद यहाँ पर अपना date to birth फिल करोगे यहाँ पर आपको calendar का icon दिखाई दे रहा होगा इसके पर click करना है इसके बाद यहाँ आप click करोगे और यहाँ से आप अपने यार को पहले select करोगे कौनसी यार को आपका जनम हुआ है इसके बाद अपना month यहाँ पर select करोगे और इसके बाद date यहाँ पर आप select करोगे सेम इसी तरह से आप फिर से यहाँ पर date to birth confirm करोगे इसके बाद अपना फारास नेम यहाँ पर fill करोगे अपना फारणने मीं फिर से यहां पे फिल करोगे इसके बाद अपना मादरने मीं फिल करोगे अपना मादरने मीं फिल से कंफर्म करोगे इसके बाद है में ट्रिकुलेशन 10th Class Education Board मतलब आपने 10th Class जो है वो कौन सी बोर्ट से पर्स किया है उस बोर्ट का नाम यहाँ पर आप स्लेक्ट करोगे जैसे कि मैं यहाँ पर CBS स्लेक्ट करूंगा Central Board of Secondary Education अपने बोर्ट को फिर से यहाँ पर कॉन्फर्म करोगे इसके बाद है यहाँ थे यहाँ पर आपना यहाँ पर से अपने आप स्लेक्ट करोगे इसके बाद है highest level of educational qualification तो यहाँ से आप अपना जो highest educational qualification है वो select करोगे मतलब आपने कहा तक पराय किया है वो यहाँ पर select करोगे जैसे कि मैं यहाँ पर graduation select करूँगा इसके बाद फिर से यहाँ पर higher educational qualification को select करेंगे इसके बाद candidates mobile number आप अपना mobile number यहाँ पर fill करोगे इसके बाद email id यहाँ पर fill करोगे और सब कुछ fill करने के बाद यहाँ नीचे save and next पर click करोगे तो चलिए मैं यहाँ पर जल्दी से अपना तो details से वो fill कर लेता हूँ यहाँ friends एक बाद बताना भूल गी आप लोगो को यहाँ पर आप अपना phone number एंटर करोगे उसके बाद यहाँ send OTP पर click करोगे तो यहाँ आपने जो भी phone number एंटर किया है उस पर एक OTP send किया जाएगा वो OTP आप यहाँ पर fill करोगे OTP fill करने के बाद यहाँ validate पर click करना है तो यहाँ पर यह validated आजाएगा इस तरह से और इसके बाद फिर से यहाँ पर आप अपना email id टाइप करोगे तो email id भी यहाँ पर आपको verify करना होगा तो यहाँ email id टाइप करने के बाद यहाँ पर send OTP पर click करोगे तो आपके mail पर भी एक OTP भेजा जाएगा वो OTP फिर से आप यहाँ पर type करोगे तो यहाँ OTP टाइप करने के बाद फिर से यहाँ यहाँ विलिडेटेड़ पर क्लिक करना है तो यहाँ पे जो है Ml.A.D. भी विलिडेटेड हो जाएगा और यहाँ पे बागि यहाँ सब इटेल्स यहाँ फिल करने के बाद यहाँ निचे simply save and next पे क्लिक करना है तो आपके समने यहाँ पे इस तरह से success लिखा आ जाएगा यहाँ आपके पे क्लिक करना है इसके बाद next page जो है वो निकल कर आ जाएगा यहाँ पे आपका registration number शोग करेगा जो भी आपका registration number होगा इससे आपको कही पर not down कर लेना है या फिर आपके email id या फिर आपने phone number पर भी send किया जाएगा यह जो registration number है यहाँ page को थोड़ा निज़े लेके जाएंगे और यहाँ continue पर click करेंगे continue पर click करने के बाद यहाँ पर login page निकल कर आ जाएगा तो यहाँ पर आपको registration number मिला था वो registration number यहाँ पर fill करना है और आपके mobile number और email id पर भी एक password send किया होगा वो password यहाँ पर आपको fill करना है तो यहाँ पर registration number और password fill करने के बाद यहाँ इस capture को type करना है capture type करने के बाद यहाँ नीचे sign in पर click करना है इसके बाद यहाँ पर अपना password change करने के लिए बोला जाएगा तो यहाँ पर old password पर आभी तो message के थ्रूँ आपको password मिला था वो fill करना है और इसके बाद यहाँ new password पर आपको एक निया password यहाँ पर set करना होगा create करना होगा उसे यहाँ पर fill करना होगा और यहां पर new password जो है वो किस तरह से रखना है उसका instruction दिया गिया है तो आपका जो password होगा वो minimum 8 characters का होना चाहिए और एक upper case later आपके password बे होना चाहिए कम से कम और कम से कम एक lower case later भी आपके password बे होना चाहिए और आपके password पे एक या फिरूस से जदा number एक number होना चाहिए और इसके बाद आपके password पे एक कम से कम एक special character होना चाहिए जैसे की hashtag हो गया और add the rate of हो गया तो आप इस guideline को follow करके अपना password यहाँ पे create कर सकते हो इसके बाद same password को यहाँ पे फिर से confirm करोगे और यहाँ निचाप को security questions का answer देना होगा यह recovery के लिए है तो यहाँ पे security question number 1 पे आप click करोगे तो questions यहाँ पे निकल कर आ जाएगा तो यहाँ से आप कोई साबी question को यहाँ पे select करोगे और उसका answer आप आपने मुताबिक यहाँ पे आप रखोगे और security questions second पे भी आप कोई साबी equation को यहाँ पे select करोगे और उसका answer यहाँ पे आप fill करोगे अपने मुताबिक और इसके बाद यहाँ से event next पे click करना है उसके बाद यहाँ पे password created successfully का message आ गिया है यहाँ आपके पे click करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो password है वो successfully set हो गया है तो यहाँ पे फिर से हमें login करना होगा वो ही registration number और नया जो password हमने create किया है वो password यहाँ पे fill करेंगे capture यहाँ पे type करेंगे और यहाँ simply login पे click करेंगे इसके बाद यहाँ पे हमें additional details fill करना होगा तो पहला है category तो यहाँ से हम अपना category select करेंगे जैसे कि आप यूर हो तो मतलो जनर्यल हो तो यहाँ पे यूर select करोगे OBC हो तो OBC select करोगे OBC select करोगे और category को फिर से यहाँ पे confirm करेंगे इसके बाद यहाँ nationality में click करेंगे और यहाँ से हम citizen of India को select करेंगे क्योंकि हम Indian citizens है इसके बाद यहाँ fourth number पे है visible identification mark तो यहाँ आपके अगर body में कोई साभी duck bagger है मतलब cut का निशान है तो आप यहाँ पे उसका details दे सकते हो और अगर कोई भी duck bagger है या फिर cut का निशान नहीं है तो यहाँ पे आप simply no mark लिक दोगे इसके बाद है person with benchmark durability अगर आप durable person हो तो यहाँ पे yes करोगे और अपना type of durability यहाँ से आप choose करोगे और इसके बाद अपना durable certificate number यहाँ पे enter करोगे अगर durable नहीं हो तो यहाँ पे simply no करोगे इसके बाद यहाँ पे अपना permanent status fill करना होगा जैसे कि हम यहाँ पे गाव या फिर share का नाम यहाँ पे fill करेंगे इसके बाद यहाँ से हम अपना state select करेंगे इसके बाद अपना district select करना है इसके बाद यहाँ पे अपना pin code enter करना है इसके बाद है is present address same as permanent address मतलब अगर आपका permanent address और present address same है तो यहाँ पे आप yes करोगे यस करने से क्या होगा आपने जो भी यहाँ permanent address पर fill किया होगा वो सारा यहाँ पर अतमेटिक आ जाएगा अगर आपका permanent address और present address से इस तो यहाँ पर आप नो करोगे और आपने present address आप मैनुएली fill करोगे उसके बाद यहाँ save and next पर क्लिक करना है तो यहाँ details fill करने के बाद save and next पर click करेंगे इसके बाद यहाँ पर अपका additional details जो वो save हो जाएगा यहाँ ok पर click करेंगे इसके बाद हमें declaration verify करना होगा complete करना होगा तो यहाँ I agree पर tick करेंगे और यहाँ निचे declare पर click करेंगे या फिर आप यहाँ पर preview otr पर click करके अपने जो भी details यहाँ पर fill किया है अभी तक वो सारा यहाँ पर एक बार check कर सकते हो मेरे यहाँ पर सब कुछ सही है तो यहाँ में declare पर click करता हूँ और यहाँ ok पर click करेंगे इसके बाद यहाँ पर आपका जो registration होगा वो complete हो जाएगा अभी आप जब भी SSC के website पर login करेंगे अपना user ने मतलब registration number और password चार करके तब आपको इस page में आना होगा मतलब इस page में लेके आएगा तो यही page आपके समने show करेगा जब भी आप login करेंगे यहाँ पर आपका सब कुछ show करेगा और आप नेक्स टेम जब SSC के कोई भी recruitment fill आप करोगे तब आप यहाँ direct login करेंगे तो यही page निकल कर आएगा आपके समने और यहाँ page को थोड़ा निचे लेके जाओगे तो यहाँ पर आपको एक live examinations का section दिखाई देगा तो इसी के अंदर जो है SSC के अंदर जो भी recruitment चल रहा होगा वो सारा यहाँ पर दिखाई देगा जैसे कि आभी यहाँ पर एक ही recruitment show कर रहा है ने sorry दो recruitment यहाँ पर show कर रहा है एक है junior engineer का और एक है SSC CHL मतलब combined hair secondary level का तो यहाँ पर हमें combined hair secondary level examination को fill up करना है तो यहाँ नीचे apply पर क्लिक करेंगे यहाँ पर जो apply का option दिखाई दे रहा है इसके बाद यहाँ पर instruction दिया गिया है आप चाहब तो इसे पर सकते हो इसके बाद यहाँ fill form पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर personal details का page fill से निकल कर आएगा आपके समने तो यहाँ पर अपने पहले registration करते हैं जो भी अपना details fill किया था वो सारा यहाँ पर show करेगा यहाँ page को निचल लेके जाएंगे और यहाँ next पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर अपना educational details fill करना होगा जैसे कि पहले है highest educational qualification यहाँ पर अपने कहा तक परह किया है वो यहाँ पर enter करना होगा आपको जैसे कि अपने graduation किया है तो graduation को select कर सकते हो post graduation किये हो तो यहाँ post graduation को select कर सकते हो और अगर जिप्लोमा किया है तो यहाँ जिप्लोमा को select करोगे तो मैं यहाँ पर graduation को select करता हूँ और इसके बाद है details of qualifying educational qualification मतलब यह जो recruitment है इसके लिए कितना qualification मांगी गई है वो यहाँ पर आपको देना है जैसे कि यहाँ पर हम 12 standard को select करेंगे और इसके बाद है educational qualification status तो यहाँ पर 12 class आपने pass किया है या फिर appearing हो वो यहाँ से आप select करोगे जैसे कि हम यहाँ पर past select करेंगे और इसके बाद यहाँ पर अपना passing यार select करेंगे और इसके बाद यहाँ से हम अपने state या फिर board या फिर university का नम select करना है तो यहाँ पर हम अपने state का नम select करते हैं और इसके बाद यहाँ पर है name of the board और university यहाँ पर हम अपना board का नम यहाँ पर university का नम fill करेंगे तो यहाँ पर आपका तो 12 class होगा उसका तो board है उसका नम यहाँ पर select करना होगा तो मैं यहाँ पर ट्रिपरा board of secondary education को select करता हो और इसके बाद अपना 12 class का रोल नम बर है वो यहाँ पर fill करेंगे इसके बाद 12 class में कितना percentage मिला है वो यहाँ पर enter करेंगे जैसे कि मैं यहाँ पर percentage एंटर कर देता हो और रोल नम बर भी यहाँ पर fill कर देता हो यहाँ पर आप यहाँ पर चाहो तो cgpa भी एंटर कर सकते हो इसके बाद यहाँ simply save and next पर क्लिक करेंगे यहाँ पर ok करेंगे इसके बाद next page निकल कर आएगा आपके सामने additional information का तो यहाँ पर लिखा है whether you are an ex-serviceman तो यहाँ पर आप ex-serviceman हो तो यहाँ पर yes करोगे नहीं तो no करोगे इसके बाद है whether seeking age relaxation तो अगर आपको इस recruitment के लिए age में relaxation चाहिए तो यहाँ पर आप yes कर सकते हो और यहाँ से अपना relaxation code select करोगे जैसे कि OBC हो तो OBC यहाँ पर select करोगे SST हो तो यहाँ से आप select कर सकते हो अपने मुताबे तो मेरे यहाँ पर relaxation नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पर no करूँगा इसके बाद है do you want to make your personal information available for accessing job opportunities तो यहाँ पर यहाँ पर no कर सकते हो और इसके बाद save and next पर click करेंगे यहाँ से हम ok करेंगे इसके बाद additional information 2 का पीट निगल कर आएगा तो यहाँ पर पहले है preferences of examination center तो यहाँ पर आपको अपना examination center चूश करना होगा तो यहाँ preferences 1 पर click करते है और आप कुन सा सहर में अपना examination center रेकना चाहते हो वो यहाँ से आप select कर होगे जैसे कि मैं यहाँ पर नर्थी स्टागरतला को select करता हूँ और इसके बाद preferences 2 पर भी आप एक सहर का नाम यहाँ पर select कर सकते हो जो भी आपका नस्दिक होगा वो सहर आप यहाँ से select कर सकते हो और इसके बाद preferences 3 पर भी आपको एक सहर का नाम select करना होगा एक center का नाम select करना होगा और इसके बाद है medium of computer based examination तो यहाँ पर आपका जो computer based examination होगा उसका language यहाँ से आप select करोगे जिसे कि अगर आप Hindi में रखना चाते हो तो Hindi select करोगे English करना चाते हो तो English करोगे आपने मुताबक यहाँ से स्टूस करोगे मैं यहाँ पर simply English को ही रहने देता हूँ और इसके बाद अपना medium of computer based examination फिल्च से confirm करेंगे और इसके बाद है medium for typing test तो यहाँ पर click करेंगे और यहाँ से आपका तो typing test होगा उसका language यहाँ पर select करोगे इसके बाद यहाँ पर 27.3 नमबर पर है तो अगर आपके राइटिंग में कोई भी physical limitation है तो यहाँ पर आप यहाँ कर सकते हो और अगर कोई limitation नहीं है तो यहाँ पर simply know करोगे इसके बाद यहाँ 28 नमबर पर आऊगे और यहाँ पर लिखा है weather 12 standard pass in science stream with mathematics as a subject from a mess board or equivalent तो यहाँ पर बोला गिया है आपने तो tell pass किया है किया आपने science stream में किया है with mathematics तो यहाँ पर अगर आपने science with mathematics किया है तो यहाँ पर yes कर सकते हो yes करोगे और अगर आपने arts या फिर commerce में किया है तो यहाँ पर आप no करोगे और इसके बाद यहाँ से event next पे क्लिक करना है simply इसे यहाँ से ok करेंगे इसके बाद next page यहाँ पे निकल कर आ जाएगा तो यहाँ पे आपको अपना photograph और signature अपलोट करना होगा तो यहाँ पे photograph जो है वो live capture करना होता है और यहाँ पे अपना photograph का जो instruction ने वो दिया गिया है आप जहाँ पर भी live photo खीचेंगे उसका जो background है वो plain होना चाहिए वालो simple होना चाहिए फोटो आप सामने देखके खीचेंगे और इसके बाद आपने कोई भी mask या फिर sun glass वेगरा नहीं पेहना हो इसका आपको ध्यान रखना है तो यहाँ फोटो खीचने के लिए यहाँ capture live photo पे क्लिकर के भी अपना photo यहाँ पे ले सकते हो तो चलिए यहाँ capture live photo पे क्लिकर के देखते है इसके बाद यहाँ से हम camera को जो है allow कर देंगे और सबी पर्मेशन को यहाँ पे हम allow कर देंगे तो यहाँ पे जो capture live photo है यहाँ पे थोड़ा सा problem कर रहा है पता नहीं क्यूँ तो यहाँ पे photo upload करने का और एक system है वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको एक keyword देखने को मिलेगा इस keyword को आपको scan करना है scan करने के बाद आपको play store में लेके जाएगा और ssc का जो website होगा मतलब app होगा application होगा वो आपके सामने निकल कर आजाएगा तो आप उस application को अपने mobile पे डाउनलोड करोगे तो चाहो तो आप इस application का मतलब keyword कोट को यहाँ पी scan कर सकते हो यहाँ फिर आप simply play store में जाओगे और यहाँ search box पे आप search करोगे my ssc लिख के तो यहाँ पे यह जो application है यह आपके सामने निकल कर आजाएगा इस application को आपको अपने mobile पे install करना है चलिए मैं यहाँ पे इस application को update कर लेता हूँ install होने के बाद इसे simply यहाँ से open करेंगे तो यहाँ पे login करने के लिए बोला जाएगा तो आपका जो ssc का registration number होगा वो आप यहाँ पे type करोगे और अपना ssc का password यहाँ पे type करोगे और इस capture को यहाँ पे type करोगे और यहाँ login पे clicker के login करोगे तो यहाँ पे मैं login कर लोता हूँ और यहाँ से हम accept करेंगे privacy policy को तो यहाँ पे यह open hooker आजाएगा आपके सामने login हो जाएगा यहाँ पे आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा यहाँ my application का section देखने को मिलेगा आपको जैसे कि हम वहाँ पे CHSL का fulfill आप कर रहे थे तो वो ही यहाँ पे शोग कर रहा है CHSL combined high technology level can plus two examination photo upload करने के लिए यहाँ capture का जो icon दिखाई दे रहा है इस पो क्लिक करना है और यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको कैसे photo खिचना है जैसे कि आपने कोई भी संग्लस बेगरा नहीं पहेना हो चस्मा बेगरा और आपने कुई भी mask बेगरा नहीं पहेना हो और अपका जो photo होगा मतलब जहां भी आप फोटो खिटेंगे वहाँ पर light होना चाहिए अंधरा नहीं होना चाहिए ज़्यादा तो चलिए अपना फोटो यहाँ पर खिच लेते हैं उसके लिए हम यहाँ नीचे प्लास का इकन पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से हम अपना फोटो यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फोटो तो हो वो क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिख्था भी आगे यहाँ फोटो एप्रूब एंड प्रोसेस्ट बोलके तो अगर आपका फोटो यहाँ पर सही आता है तो आप यहाँ पर upload पर क्लिक करोगे और अगर आपका फोटो यहाँ पर सही नहीं आता है आपका अपना फोटो फिर से यहाँ पर capture करना होगा उसके लिए आप यहाँ try again पर क्लिक करोगे और अपना photo यहाँ पर फिर से capture करोगे और अगर सही आता है तो यहाँ upload पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा आगे यहाँ successful photograph uploaded successfully और यहाँ continue to website तो यहाँ return पर क्लिक करेंगे तो साथ ही साथ आपका जो photo होगा वो यहाँ पर upload हो जाएगा तो अब ही हम आपने chrome browser के जाके देखते है photo जो है वो upload हो गया है यहाँ फिर नहीं यहाँ पर page को में एक बार refresh करके देखता हूँ अब भी एक बार refresh कर लेना page को तो यहाँ पर आप डेख सकते है photo जो है वो यहाँ पर successful upload हो गया है और यहाँ page को निचे लेके जाएंगे और यहाँ पर हमें अपना signature रफ्रूट करना होगा तो यहाँ पर signature का size वेगर यहाँ पर दिया गया है जैसे कि आपका signature जो है वो 10KB से 20KB के बीच में होना चाहिए और jpg या फिर jpg format में होना चाहिए और यहाँ पर image dimension दिया गया है जैसे कि 4 cm और 2 cm होना चाहिए आपका जो photo है वो और आपका signature यहाँ पर blur नहीं होना चाहिए और signature जो है वो horizontally aligned होना चाहिए तो यहाँ upload signature पर क्लिक करके हम अपना signature यहाँ पर upload तो यहाँ पर signature भी जो है वो upload हो गया है photo हो चाहिए पर upload करने के बाद यहाँ save and next पर क्लिक करेंगे इसके बाद preview form निकल कर आएगा आपके सामने जो भी आपने fill up किया होगा वो सारा details यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तो सब इचल्स आप यहाँ पर चेक करेंगा अच्छे से और page को निचले के जाएंगे अगर यहाँ पर कुछ भी गलत लगता है आपको तो यहाँ go backpack लिक करके आप पीछे जाके उसे सही कर सकते हो और अगर सब कुछ सही है तो यहाँ से आप save and next करोगे इसके बाद declaration का page निकल कराएगा आपके समने यहाँ इसे आएगरी करोगे और इसके अप्ट्रा को यहाँ पर आप fill करोगे और यहाँ से इवेंट next करोगे इसके बाद यहाँ पर लिखा आ गया है form received successfully content verification pending तो यह जो content verification pending है यह automatic जो है वो complete हो जाएगा मतलब success हो जाएगा कोई बात नहीं तो यहाँ पर आपका तो form है वो successfully apply हो गया है complete हो गया है तो मैंने जिसका form apply करके दिखे आपको यह एक female candidate है तो इनको यहाँ पर कोई भी fee pay करने की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि SCST और female के लिए application fee जो है वो free है अगर आप general यह फिर OBC candidate होंगे तो आपको यहाँ पर application fee जो है payment करने के लिए बूला जाएगा 100 रूबिस का तो उससे आप अपने UPI से भी या फिर net banking से या फि payment करने के बाद आपका भी form यहाँ पर सक्सेद हो जाएगा सक्सेद फुली सप्मिट हो जाएगा तो यहाँ अप प्रेंट अप्लिकेशन प्लिकेशन पर क्लिक करके आप अपने अप्लिकेशन अप्लिकेशन फॉर्म को यहाँ से download या फिर print आउट करकर रह सकते हो तो फिर से kami पो अपेज्ट को डिखाई देगा इसपे क्लिक करना है और यहां पर आपको प्रिट का She was the फिर से तो यहां प्रिंच पे क्लिक करके भी आप इस एप्लीकेशन फर्म को यहां से विट्रिंच आउट करके रख सकते हो फिचा रेफरेन्स के लिए तो फ्राइंच इस तरह से आप भी SST CETSL के लिए ऑन्लेन फोंफिल अप कर सकते हो आपने मॉबाइल से घर बेखे ही